नमस्कार दोस्तों। दोस्तों शिक्षा मनोविज्ञान के अंदर हम अधिगम के जो टॉपिक है इसके बारे में अध्ययन कर रहे थे और लास्ट वीडियो जो पहला भाग था अधिगम का, उसके अंतर्गत हमने जो अधिगम है उसकी परिभाषाएं, अधिगम की विशेषताएं, कारक और थोरनडाइक का जो सिद्धांत है उसके बारे में अध्ययन किया था दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करेंगे आगे के सिद्धांतों के बारे में। दोस्तों इंपॉर्टेंट सिद्धांत रहेंगे सभी, आप आसानी के साथ है इनको कैसे समझें इसी को लेकर यहाँ पर हम ट्रिक के साथ अध्ययन करेंगे। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। दोस्तों अगर आपको वीडियो और मेरे द्वारा पढ़ाया गया ज्ञान पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और अपने मित्रों के पास शेयर जरूर कर दें। दोस्तों दोस्तों यहाँ पर हम व्यवहारवाद, जो व्यवहारवादी सिद्धांत आए थे और जो आपके यहाँ पर दोस्तों साथ में आए थे गेस्टाल्टवाद सिद्धांत, इनके बारे में मिक्स अध्ययन कर रहे हैं। आपको सिद्धांतों के बारे में मैं बताता जाऊंगा कि ये गेस्टाल्टवादी सिद्धांत है, ये व्यवहारवादी सिद्धांत है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हम जो आगे अध्ययन कर रहे हैं हल का सिद्धांत है दोस्तों, ये गेस्टाल्टवादी सिद्धांत है दोस्तों। दोस्तों पुनर्बलन का सिद्धांत या हल का सिद्धांत इंपॉर्टेंट सिद्धांत है दोस्तों। ज्यादा लंबा तरीका हम नहीं अपनाएंगे, ज्यादा अध्ययन है विस्तृत अध्ययन नहीं करेंगे, जितना शॉर्ट के अंदर हम अध्ययन कर सकते हैं और जो क्वेश्चन है वो शॉर्ट से ही पूछे जाएंगे दोस्तों। ज्यादा अगर हम लॉन्ग पढ़ाई करेंगे तो उसमें से क्वेश्चन तो पूछे जाएंगे लेकिन हमको उत्तर पता नहीं रहेगा क्योंकि वो सभी हमारे मिक्स हो जाएंगे। तो देखते हैं दोस्तों पुनर्बलन का सिद्धांत किसने दिया था दोस्तों? हल ने दिया था। और हल निवासी कहां के थे दोस्तों? यूएसए के निवासी थे। कहां के निवासी थे? यूएसए के निवासी थे। इन्होंने यह सिद्धांत थॉर्नडाइक व पावलोव पद्धति पर दिया। सन 1915 में अपने पुस्तक प्रिंसिपल्स बिहेवियर्स में यह सिद्धांत दिया था। तो दोस्तों एक क्वेश्चन यहां से बनता है, ध्यान से देखो, जो हल का सिद्धांत है दोस्तों ये किसके पद्धति के आधार आधारित है? जो थॉर्नडाइक और पावलोव का सिद्धांत। थॉर्नडाइक का हमने पढ़ लिया और पावलोव का हम आगे पढ़ेंगे दोस्तों, इन सिद्धांतों के आधार पर है। और दोस्तों ये क्वेश्चन दूसरा बन सकता है कि जो हल का या पुनर्बलन का सिद्धांत है ये किस पुस्तक के अंतर्गत दिया गया था? तो प्रिंसिपल्स बिहेवियर्स जो नामक पुस्तक है हल की, उसके अंदर दोस्तों ये सिद्धांत है दोस्तों जो आवश्यकता पर बल देता है। एक बार आपको मैं समझा देता हूं, नॉर्मली आवश्यकता पर बल देता है। जो पुनर्बलन या हल का सिद्धांत है ये हमेशा आवश्यकता के ऊपर बल देता है। कैसे दोस्तों? अगर आपको जॉब की आवश्यकता है तभी आप पढ़ाई करोगे। जो हल है उनका कहना था जिनकी जिस चीज की हमें आवश्यकता होती है उसी के आधार पर हम क्या करते हैं दोस्तों, क्या करते हैं, बल देते हैं या क्रिया अनुक्रिया करते हैं दोस्तों। दोस्तों हल ने प्रयोग किया था बिल्ली और चूहे पर। किस पर किया था? बिल्ली और चूहे पर हल ने प्रयोग है वो किया था। और दोस्तों जो बिल्ली और चूहे पर जो प्रयोग किया था वो सेम का सेम जो थॉर्नडाइक आधारित है, थॉर्नडाइक ने किया था उसी के आधार पर किया था।
हल के अनुसार सीखना आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया के द्वारा होता है। कोई भी चीज अगर हम सीख रहे हैं तो अगर हम उस, उसकी हमें आवश्यकता है तभी उसको हम सीखेंगे, अन्यथा उसको नहीं सीखेंगे दोस्तों। चलते हैं दोस्तों आगे क्या बताया। हल ने इस सिद्धांत की व्याख्या करते समय बताया कि प्रत्येक प्राणी अपनी आवश्यकता को संतुष्ट करने का प्रयास करता है। जब हल इस सिद्धांत की व्याख्या कर रहे थे तो उन्होंने बताया था कि प्रत्येक जो प्राणी है अपनी आवश्यकता की संतुष्टि के लिए क्या करता है, प्रयास करता है, प्रतिक्रिया करता है। सीखने का आधार किसी आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया में होता है। अगर आपको आवश्यकता है सभी आप कोई चीज को सीखोगे, अर्थात कोई भी प्राणी उसी कार्य को सीखता है जिसमें उसकी किसी आवश्यकता की पूर्ति होती है। तो दोस्तों यहां से आपको समझना है कि आवश्यकता की पूर्ति का सिद्धांत भी इसको कहा जाता है और आवश्यकता के ऊपर बल किसने दिया था, हल ने दिया था। दोस्तों स्किनर ने क्या कहा था इस सिद्धांत के बारे में? स्किनर ने क्या कहा था दोस्तों? स्किनर ने हल के इस सिद्धांत को अधिगम का सर्वश्रेष्ठ सिद्धांत बताया था। दोस्तों यह क्वेश्चन सीधा पूछा जा सकता है कि हल के सिद्धांत को किसने अधिगम का सर्वश्रेष्ठ सिद्धांत बताया था, तो किसने बताया था? स्किनर ने। क्यों बताया था? क्योंकि यह सिद्धांत है जो आवश्यकता व प्रेरणा पर बल देता है, इसलिए शिक्षार्थी को प्रेरित करके ही सिखाया जाता है। दोस्तों आवश्यकता और प्रेरणा पर यह सिद्धांत है जो क्या देता है दोस्तों, बल देता है। आगे देखते हैं दोस्तों, जो हल का सिद्धांत है उसका शैक्षिक महत्व है। बालकों को प्रेरित किया जा सकता है, शैक्षिक महत्व है दोस्तों, बालकों को प्रेरित। अगर हम बालकों को प्रेरित करेंगे तो उन्हें अच्छी तरह सिखाया जा सकता है, उनसे अच्छी तरह अधिगम करवाया जा सकता है दोस्तों। नेक्स्ट है, यह सिद्धांत पाठ्यक्रम बनाते समय विद्यार्थियों की आवश्यकताओं पर बल देता है। अगर हम पाठ्यक्रम बना रहे हैं तो उस समय विद्यार्थियों की क्या आवश्यकताएं, जो भी विद्यार्थियों की आवश्यकताएं हैं उनके ऊपर यह सिद्धांत है जो बल देता है। तीसरा है पुरस्कार व दंड की व्यवस्था व प्रेरणा। दोस्तों बहुत अच्छी चीज है यह भी कि पुरस्कार और दंड दो चीजें हैं, इनकी व्यवस्था कैसे की जाए, इस पर, पर इस बात पर भी ये जो सिद्धांत है वो बल देता है और वो जो प्रेरणा है इस पर भी बल देता है। यह सिद्धांत कक्षा में पढ़ाए जाने वाले प्रकरणों के उद्देश्यों को स्पष्ट करने पर बल देता है। उद्देश्य व लक्ष्य स्पष्ट होते हैं। जो हमारे लक्ष्य हैं, जो हमारे उद्देश्य हैं, वो स्पष्ट है। जिस प्रकार अगर आप रीट की तैयारी कर रहे हो तो आप सभी का लक्ष्य, आप सभी का उद्देश्य क्या है, रीट। उसके लिए आप, आपकी आवश्यकता है नौकरी, उसके लिए आप क्या कर रहे हो, सीख रहे हो। किसको, मनोविज्ञान को दोस्तों। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज ये रहती है कि जो भी सिद्धांत है अधिगम के, उनका सीधा सा एक क्वेश्चन आता है एग्जाम के अंदर, हर बार पूछा जाता है हर एग्जाम के अंदर कि जो उपनाम होते हैं सिद्धांतों के, उनमें से उपनाम दे दिया जाता है और पूछ लिया जाता है यह सिद्धांत किसने दिया था। तो जो हल का सिद्धांत है या प्रबलन का सिद्धांत है या पुनर्बलन का जो सिद्धांत है, इसके देखते हैं दोस्तों। प्रबलन का सिद्धांत, अंतर्नोद न्यूनता का सिद्धांत, सबलीकरण का सिद्धांत, यथार्थ अधिगम का सिद्धांत, सतत अधिगम का सिद्धांत, क्रमबद्ध अधिगम का सिद्धांत और चालक न्यूनता का सिद्धांत। ये दोस्तों नाम आपको याद रखने होंगे, इनकी कोई ट्रिक नहीं होती हो और इनको ना तो मैं छोटे कर सकता हूं ना ही बड़े कर सकता हूं, सिर्फ आप इनको याद ही करोगे दोस्तों। तो प्रबलन का सिद्धांत, अंतर्नोद न्यूनता का सिद्धांत, सबलीकरण का सिद्धांत, यथार्थ अधिगम का सिद्धांत, सतत अधिगम का सिद्धांत, क्रमबद्ध अधिगम का सिद्धांत, चालक न्यूनता का सिद्धांत, ये सभी हल के द्वारा दिए गए सिद्धांत के ही उपनाम है दोस्तों। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट सिद्धांत की ओर। नेक्स्ट है बांडुरा का सामाजिक अधिगम का सिद्धांत। दोस्तों जो बांडुरा का सामाजिक अधिगम का सिद्धांत है यह भी बहुत इंपॉर्टेंट सिद्धांत रहता है दोस्तों। दोस्तों इसके बारे में देखते हैं तो दोस्तों बांडुरा का सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किसने दिया था, इसके प्रतिपादक कौन थे? अल्बर्ट बांडुरा थे दोस्तों। कौन थे दोस्तों? अल्बर्ट बांडुरा। इस चीज को आपको याद रखना, सीधा पूछा जा सकता है सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किसने दिया था, तो यह दिया था अल्बर्ट बांडुरा ने। सामाजिक अधिगम का सिद्धांत है यह है दोस्तों, आप सभी को पता होना चाहिए, ये गेस्टाल्ट सिद्धांत है। कैसा है? गेस्टाल्ट सिद्धांत। अल्बर्ट बांडुरा है वो कनाडा के निवासी थे। इनका जन्म 1925 के अंतर्गत हुआ था, 4 दिसंबर 1925 को। और जो ये सिद्धांत दिया था सामाजिक अधिगम का, यह दिया था 1977 में दोस्तों। बांडुरा द्वारा प्रयोग किए गए थे बॉबी डोल, जो बॉबी डोल होती है उस पर, और जीवित जोकर के ऊपर दोस्तों। किस पर किया गया था? बॉबी डोल पर और जीवित जोकर के ऊपर इन्होंने प्रयोग किया था दोस्तों। इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसके साथ बता दूं दोस्तों, एक बालक भी था। जब बालक का क्या नाम था यह क्वेश्चन पूछा भी गया है। बांडुरा ने बालक के ऊपर प्रयोग किया था, बालक का नाम था अल्बर्ट। अल्बर्ट के साथ बेबी डोल या बॉबी डोल और जोकर पर इन्होंने प्रयोग किया था। यह बालक का नाम था अल्बर्ट दोस्तों। नेक्स्ट है सामाजिक अधिगम का अर्थ क्या होता है। इससे आपका पूरा है जो सिद्धांत कंप्लीट हो जाएगा, आपको विस्तार नहीं पढ़ना है। अगर आपने इतना अर्थ पढ़ लिया, ये चार तीन लाइन या चार लाइन पढ़ ली तो पूरा जो सिद्धांत है वो समझ में आ जाएगा। सामाजिक अधिगम का अर्थ होता है दूसरों को देखकर उनके अनुरूप व्यवहार करने के कारण वह दूसरों के व्यवहार को अपने जीवन में उतारने तथा समाज द्वारा स्वीकृत व्यवहारों को धारण करने तथा अमान्य व्यवहारों को त्यागने का कारण ही सामाजिक अधिगम कहलाता है दोस्तों। दोस्तों समझिए, एक मिनट में मैं आपको थोड़ा सा शॉर्ट में समझा देता हूं। सामाजिक अधिगम क्या होता है? जो अच्छे कारण है, जो समाज के अंदर हम दूसरों को हम देखकर जो अच्छे नियम है, जो अच्छे नियम कायदे हैं उनको तो हम धारण करें, और जो अमान्य, जो अमान्य यानी जो व्यवहार समाज के लायक नहीं है उनको हम त्यागें। यही होता है सामाजिक अधिगम दोस्तों। क्या होता है? अच्छे व्यवहारों को अपनाना, बुरे व्यवहारों को त्यागना ही सामाजिक व्यवहार होता है।
नोट, इस सिद्धांत में अनुकरण द्वारा सीखा जाता है। सही है दोस्तों, समाज में आप जाओगे, दूसरों को देखकर सीखोगे तो उनका अनुकरण करोगे, अनुकरण का मतलब इस सिद्धांत में अनुकरण के द्वारा ही सीखा जाता है। कुछ नियम भी देख लेते हैं इसके दोस्तों। तो बांडुरा ने अपने सिद्धांत के चार पद बताए थे। जो बांडुरा ने ये सिद्धांत दिया था इसके चार पद बताए थे या चार सोपान है वो बताए थे दोस्तों। पहला है दोस्तों अवधान। अवधान को ध्यान भी कहा जा सकता है, अवलोकन भी कहा जा सकता है। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, संक्षिप्त में इसका मतलब समझें, अवधान का तो मतलब होता है देखना दोस्तों। निरीक्षणकर्ता का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने के लिए मॉडल, आकर्षण, लोकप्रिय, रोचक व सफल होना चाहिए। मतलब देखना, जो निरीक्षण करता है हमारी ओर देखे, समझ गए दोस्तों। इसके लिए आप क्या कर सकते हो ये चीज दोस्तों। दूसरा है धारण। धारण, व्यवहार को धारण करना, इसका मतलब होता है शॉर्ट में व्यवहार को धारण करता। व्यक्ति व्यवहारों को अपने मस्तिष्क में प्रतिमानों के रूप में व शाब्दिक वर्णन के रूप में ग्रहण कर लेता है। जो व्यक्ति है वो व्यवहारों को, व्यक्ति है जो अपने व्यवहार है, समाज से जो व्यवहार वो सीख रहा है, उनको अपने मस्तिष्क है उसके अंदर वो जैसा उनको देखा है उसी प्रतिमानों के रूप में या उनका शाब्दिक वर्णन करेगा और उनको क्या कर लेगा, धारण कर लेगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है दोस्तों पुनः प्रस्तुतिकरण। दोस्तों पुनः प्रस्तुतिकरण या पुनः उत्पादन, दूसरों के सामने प्रस्तुत करना, पुनः उत्पादन, उनको दूसरों के सामने प्रस्तुत करना, जो आपने समाज में जाकर सीखा उनको वापस वहीं पर जाकर क्या करना, पुनः बताना। क्या कहते हैं, जिसको हम ध्यान से देखकर धारण करते हैं और धारण करने के बाद में उसे पुनः प्रस्तुतिकरण करेंगे, यानी पुनः वहां पर जाकर उसका क्या करेंगे दोस्तों, हम पुनः उत्पादन करेंगे दोस्तों। नेक्स्ट है पुनर्बलन। जहां सकारात्मक पुनर्बलन मिलने पर हम उस कार्य को दोबारा करेंगे और नकारात्मक पुनर्बलन मिलने पर हम उस कार्य को या उस व्यवहार को हम दोबारा नहीं करेंगे। समझिए दोस्तों, अगर मैंने इस वीडियो में आपको कुछ अच्छा ज्ञान दिया तो आप नेक्स्ट वीडियो जरूर देखोगे, लेकिन मैंने ऐसे ही बकवास कर दी तो आप नेक्स्ट वीडियो नहीं देखोगे। तो मतलब आपको अगर यहां पर सकारात्मक मिलेगा तो आप रेगुलर देखोगे, नकारात्मक मिला तो आप आज के बाद वीडियो नहीं देखोगे दोस्तों। ये हो गए चार सोपान, चार पद बांडुरा के सिद्धांत के। आगे देखते हैं दोस्तों, बांडुरा द्वारा बताए गए सामाजिक अधिगम सिद्धांत में व्यक्ति अपने आप को कितनी क्रियाओं में संतुलित करता है। ये इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों, इसको आपको ध्यान से देखना होगा दोस्तों। दोस्तों पहला है स्वयं नियंत्रण, दूसरा है स्वयं निर्देशन और तीसरा है स्वयं पुनर्बलन। जो बांडुरा द्वारा सामाजिक अधिगम का सिद्धांत बताया गया था उसके अंतर्गत व्यक्ति, व्यक्ति है जो अपने आप को तीन क्रियाओं के द्वारा संतुलित करता है दोस्तों। पहली है स्वयं नियंत्रण, ये सीधी पूछी जाती है इसलिए थोड़ा ध्यान से पढ़ रहा हूं दोस्तों। स्वयं नियंत्रण, स्वयं निर्देशन और स्वयं पुनर्बलन। पहली देखते हैं स्वयं नियंत्रण। स्वयं नियंत्रण के तीन भाग होते हैं, स्वयं निरीक्षण, विवेकपूर्ण निर्णय, स्वयं अनुक्रिया। स्वयं निरीक्षण क्या होता है? अपने आप के व्यवहारों को देखकर निरीक्षण करना, खुद के व्यवहारों का निरीक्षण करना, शॉर्ट में समझ जाओ दोस्तों। विवेकपूर्ण निर्णय, खुद के विवेक से निर्णय करना। स्वयं अनुक्रिया, अपने आप अनुक्रिया करना। दूसरा है स्वयं निर्देशन। अधिगमकर्ता स्वयं निर्देशन द्वारा अपने व्यवहार को निर्देशित करने के लिए प्रभावी युक्ति का प्रयोग कर सकते हैं। स्वयं निर्देशन द्वारा क्या करेगा? अपने व्यवहार को, जो हमारा व्यवहार है उसको हमें निर्देशित करना है, जैसा करना है हमें करना है, तो उसको निर्देशित करने के लिए जो हमारी युक्ति है उसका हम प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट है तीसरा हमारा स्वयं पुनर्बलन। दोस्तों पुनर्बलन है कि हमें नकारात्मक पुनर्बलन मिल रहा है या सकारात्मक पुनर्बलन मिल रहा है, वो अपने व्यवहारों को निर्देशित कर सकता है दोस्तों। यह हो गए दोस्तों तीन संतुलित करने, व्यक्ति के अपने आप को संतुलित करने के क्रियाएं दोस्तों। आगे हम देखते हैं दोस्तों सामाजिक अधिगम का जो सिद्धांत दिया था बांडुरा ने, इसका शैक्षिक महत्व क्या है दोस्तों। शिक्षक छात्रों के सामने आदर्श व्यवहार वाले प्रतिमान मॉडल प्रस्तुत करेंगे। शिक्षक के सामने छात्र है, शिक्षक, शिक्षक छात्रों यानी जो शिक्षक है वो छात्रों के सामने अच्छे मॉडल जो क्या कर सकते हैं, जो छात्र है उनका ध्यान आकर्षित कर सकते हैं, उनको सीखने को कुछ अच्छा मिल सकता है, उनको अनुक्रिया करने के लिए प्रेरित कर सकते हैं, ऐसे मॉडल प्रस्तुत करेंगे। बुरे व्यवहार उपस्थित ना होने देंगे। शिक्षक है जो बुरे व्यवहार है वो कक्षा कहीं पर भी उपस्थित ना होने देंगे। स्वयं नियंत्रण की विधि अपनाएंगे कि शिक्षक है वो छात्रों को खुद का नियंत्रण करने की विधि अपनाने को कहेंगे या खुद छात्र है जो स्वयं नियंत्रण की विधि अपनाएंगे। अध्यापक विश्वास दृढ़ करने वाले संदेश देकर वह अन्य व्यक्तियों की सफलताओं को दिखाकर तथा स्वयं के अनुभवों द्वारा विद्यार्थियों में स्वयं प्रभावशीलता का विकास कर सकते हैं दोस्तों। यह हो गया हमारा दूसरा नियम दोस्तों। आगे हम देखते हैं क्रिया प्रसूत का अधिगम का सिद्धांत। यह तीसरा नियम, पहले हमने एक जो लास्ट क्लास थी उसके अंदर हमने देख लिया था, अब तीसरा आज की क्लास का तीसरा नियम हम देख रहे हैं, क्रिया प्रसूत अधिगम सिद्धांत या क्रिया प्रसूत का अधिगम सिद्धांत। दोस्तों ये दिया था बीएफ स्किनर ने। बीएफ स्किनर थे यूएसए के और उन्होंने कब दिया था? 1938 में। प्रयोग किस पर किया था? चूहे पर किया था 1938 में और कबूतर पर किया था 1943 में।
दोस्तों ये सिद्धांत है जो थॉर्नडाइक के प्रभाव के नियम पर आधारित है। यहां पर एक छोटी सी बात और बता दूं दोस्तों, अगर समझ में नहीं आ रहा है आपको तो भी ये जो चीजें मैं बता रहा हूं इनके नोट्स बनाते जाइए। जब नोट्स बन जाएंगे तो उनको एक बार पढ़ लेना, आपको बहुत अच्छी तरह है जो समझ में आ जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों स्किनर के सिद्धांत की हम बात कर रहे हैं। यहां पर स्किनर का जो सिद्धांत है इसके बारे में हम देख रहे हैं। तो दोस्तों स्किनर के सिद्धांत का नाम है क्रिया प्रसूत अधिगम का सिद्धांत या क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत। अनुबंधन सिद्धांत भी इसको इसके नाम से भी जाना जाता है, या आर टाइप अनुबंधन सिद्धांत, आर एस अनुबंधन सिद्धांत, आर आर सिद्धांत के नाम से भी इस सिद्धांत को है दोस्तों जाना जाता है। बात यहां पर करते हैं दोस्तों कि जो स्किनर का सिद्धांत है ये कैसा है। तो दोस्तों ये व्यवहारवादी सिद्धांत है, ये आपको याद रखना है। स्किनर का जो क्रिया प्रसूत का सिद्धांत है ये व्यवहारवादी सिद्धांत है। आगे चलते हैं दोस्तों, स्किनर ने क्या बताया? स्किनर ने अपने आधार पर बताया कि प्राणी सीखते समय दो प्रकार के व्यवहार करता है। ध्यान से पढ़ लेना, दो प्रकार के व्यवहार करेगा प्राणी यहां पे। पहला है, एक प्रकार के व्यवहार में उद्दीपक की जानकारी होती है, इसे अनुक्रियात्मक व्यवहार और ज्ञात उद्दीपक के प्रति होने वाली क्रिया अनुक्रिया प्रकाशित अनुक्रिया कहलाती है। क्या समझा? जो पहला व्यवहार होगा उसके अंदर जो व्यवहार करेगा प्राणी उसको उद्दीपक की जानकारी होगी, उद्दीपक की जानकारी होगी तो जो उद्दीपक होगा उसे अनुक्रियात्मक व्यवहार कहा जाएगा, उद्दीपक की अगर जानकारी होगी तो। और ज्ञात उद्दीपक के प्रति होने वाली अनुक्रिया को क्या कहते हैं? प्रकाशित अनुक्रिया कहते हैं। दूसरा किस प्रकार का होगा? दूसरे प्रकार के व्यवहार के अंदर उद्दीपक की जानकारी नहीं होती है, इसे क्रिया प्रसूत व्यवहार अथवा क्रिया प्रसूत व्यवहार कहते हैं दोस्तों, जिसके अंतर्गत क्या नहीं होती है? उद्दीपक की जानकारी नहीं होती है। अज्ञात उद्दीपक के प्रति होने वाली अनुक्रिया को निर्गमित या उत्सर्जित अनुक्रिया या क्रिया कहते हैं दोस्तों। तो ये दो चीजें आपको याद रखनी है, इसी से आपका सिद्धांत है वो आपको समझ में आ जाएगा दोस्तों। आगे देखते हैं स्किनर का मत क्या था। स्किनर का मत है, यदि इस प्रकार अनुक्रियाओं को पुनर्बलित या बल प्रदान करना कर दिया जाए तो वह बलवती हो जाती है और व्यवहार में स्थायी परिवर्तन लाती है दोस्तों। स्किनर ने क्या कहा था कि जो कोई प्राणी क्रियाएं कर रहा है उनको बल दे दिया जाए, उनको सकारात्मक बल दे दिया जाए, उनको बल देकर बलवती कर दिया जाए तो वो जो अनुक्रियाएं कर रहा है जिससे व्यवहार में परिवर्तन होना है वो व्यवहार में परिवर्तन स्थायी परिवर्तन होता है दोस्तों। दोस्तों स्किनर का मत है कि अनुक्रिया के लिए सदैव उद्दीपक होना आवश्यक नहीं है, कभी-कभी उद्दीपक की अनुपस्थिति में भी क्रिया हो सकती है। यह भी अच्छी बात है दोस्तों।
हमेशा उद्दीपक के जो क्रिया करने, अनुक्रिया करनी है हमें, उसके लिए क्या नहीं होनी चाहिए दोस्तों, उद्दीपक की आवश्यकता नहीं होती है। कभी-कभी ऐसा होता है जिसमें बिना उद्दीपक के भी क्या हो जाती है, अनुक्रिया हो जाती है। इसलिए स्किनर ने, स्किनर के बारे में कहा गया है कि इन्होंने परंपरागत थ्योरी एसआर को आरएस में परिवर्तित कर दिया। एसआर को किसमें परिवर्तित कर दिया, आरएस में। दोस्तों यहां से एक क्वेश्चन सीधा बन रहा है, वो बता दूं आपको। एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, किस मनोवैज्ञानिक ने एसआर थ्योरी को आरएस थ्योरी में परिवर्तित किया था? स्किनर ने दोस्तों। यह आपको याद रखना है दोस्तों। अब इसका शैक्षिक महत्व देख लेते हैं और शैक्षिक महत्व से आपके संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। अवांछित व्यवहारों को नकारात्मक पुनर्बलन प्रदान करके रोका जा सकता है। जिस प्रकार कोई क्रिया अनुक्रिया कर रहा है उसको हम सकारात्मक पुनर्बलन देंगे तो वो क्या होगी, ज्यादा बढ़ेगी और ज्यादा अनुक्रिया करेगा। लेकिन कोई अवांछित अनुक्रिया कर रहा है तो उसको हम नकारात्मक पुनर्बलन देंगे तो वो अपने आप रुक जाएगी। दूसरा है, अध्यापक छात्रों के वांछित व्यवहार को प्रशंसा, पुरस्कार, प्रोत्साहन अपनी सहमति से पुनर्बलित करे तो व्यवहार विद्यार्थी ऐसे व्यवहार को बार-बार करना चाहेंगे। यही हमने सीखा था। अनुक्रिया के लिए क्या करना है, हमें बल देना है। बल की जगह आप पुरस्कार दे सकते हो, प्रोत्साहन दे सकते हो, सहमति दे सकते हो, उनकी प्रशंसा कर सकते हो। तीसरा है, विद्यार्थी को तत्काल पुनर्बलन देना चाहिए। सही है दोस्तों। सबसे इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों, अगर विद्यार्थी को तुरंत पुनर्बलन दिया जाएगा तो वो अच्छी तरह सीखेगा। नेक्स्ट है चौथा, शिक्षार्थी का परिणाम शीघ्र अतिशीघ्र घोषित करना चाहिए। पांचवा है, अभिकर्मित अनुदेशन, कंप्यूटर सहायक शिक्षण मशीन आदि में पुनर्बलन देने के लिए इसी सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है। तो ये पांचवा रट लेना, इससे सीधा क्वेश्चन है वो पूछा जा सकता है। अभिकर्मित अनुदेशन, कंप्यूटर सहायक शिक्षण शिक्षण मशीन आदि में पुनर्बलन देने के लिए इसी सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है। आगे देखते हैं इस सिद्धांत के अन्य नाम या उपनाम। पहला है आरएस का सिद्धांत, सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत, व्यवहारिक सिद्धांत, नैमित्तिकवाद का सिद्धांत, कार्यात्मक प्रतिबद्धता का सिद्धांत। तो ये सिद्धांत तो आपको याद करने ही होंगे दोस्तों, इनसे सीधा क्वेश्चन है जो आपको क्या है पूछा जा सकता है। तो ये सभी सिद्धांत है जो आप याद जरूर करें दोस्तों। आगे है दोस्तों कुछ जानकारी और है वो देख लेते हैं। एक रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन, एक रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन, इसका प्रतिपादक बी एफ स्किनर ने उन्नीस सौ बावन के अंतर्गत किया था। मतलब ये जो सिद्धांत है इसका नाम देकर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसी के साथ दूसरा है एक रेखीय हो गया तो इसके साथ शाखीय अभिक्रमित अनुदेशन, इसके प्रतिपादक कौन है दोस्तों? Norman A Cround. Norman A Cround है और 1960 में इसका प्रतिपादन किया था। तो दोस्तों आज हमने यह तीन सिद्धांत देखे हैं, इसके साथ थोड़ा सा और जानकारी ले लेते हैं। मैथमेटिक्स या अवरोधी अभिक्रमित अनुदेशन, इसका प्रतिपादन किया था थॉमस एफ गिलबर्ट ने उन्नीस सौ बासठ में। भारत में पहली बार प्रयोग इलाहाबाद में उन्नीस सौ उनसत्तर में किया गया था मैथमेटिक्स या अवरोधी अभिक्रमित अनुदेशन का दोस्तों। तो दोस्तों ये तीन सिद्धांत आज के वीडियो में देखें। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम अधिगम का जो टॉपिक है, जो सिद्धांत है, इनको कंप्लीट कर लेंगे दोस्तों। और जो reet, CTET, UPTET, MPTET, htet, इनके लिए इंपॉर्टेंट सिद्धांत रहते हैं वही यहां पर मैं अध्ययन करवाऊंगा। दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।